देश आर्थिक मंदी की चपेट में आता जा रहा है। उद्योगों की हालत पतली होती जा रही है। लगातार घाटा होने से कई उद्योग बंद होने की कगार पर हैं, तो कई उद्योग प्रबंधनों ने हजारों कर्मचारियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया है। इसी बीच ऑटो सेक्टर के बाद अब टेक्सटाइल सेक्टर भी मंदी की चपेट में आ गया है, जिसका असर साफ दिखाई दे रहा है। आर्थिक मंदी के चलते इस सेक्टर में भी हाहाकार मच गया है। अखबारों में विज्ञापन देकर टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन ने अपनी समस्या लोगों के साथ शेयर की है। इंडियन एक्सप्रेस अखबार में छपे विज्ञापन में Northern India textile mills association द्वारा बताया गया है कि टेक्सटाइल सेक्टर में भी मंदी के संकेत हैं और यहाँ भी नौकरियों पर संकट मंडरा रहा है। अखबार में दिए गए विज्ञापन में साल 2018 और 2019 की तुलना कर बताया है कि इस अवधि के अप्रैल से जून तक के महीने में सूती धागे के निर्यात में कमी आई है। साल 2018 के अप्रैल महीने में सूती धागे का निर्यात तीन सौ सैंतीस यूएस मिलियन डॉलर था, जबकि 2019 में दो सौ छाछठ यूएस मिलियन का ही रहा। मई 2018 में सूती धागे का निर्यात तीन सौ उनचास यूएन मिलियन डॉलर था। गौरतलब है कि इससे पहले ऑटो सेक्टर में मंदी की खबरें सामने आई थी। बताया गया था कि कारों की बिक्री में 19 साल की सबसे बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। इसके चलते ऑटो सेक्टर में 15,000 लोग अपनी नौकरी गंवा चुके हैं और 10 लाख से ज़्यादा नौकरियों पर संकट मंडरा रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.